मध्यप्रदेश में जैसे जैसे चुनाव की तारीखें नज़दीक आ रही है, बयानबाजी का दौर तेजी से आगे बढ़ रहा है। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कांग्रेस पर हमला बोलते हुए किसान कर्ज माफी योजना को फर्जी बताया है। उन्होंने आगे क्या कहा है, आगे डिटेल से बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को जय जवान जय किसान चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखें। एमपी विधानसभा चुनाव में एक बार फिर किसान कर्ज माफी का जो मुद्दा है वो बड़ा बन रहा है। कांग्रेस नेता सार्वजनिक तौर पर यह कहते हैं कि kamalnath सरकार में 26 लाख किसानों की कर्ज माफी हुई है। बीजेपी के नेता किसानों को कर्ज माफी के नाम पर धोखा देने के आरोप लगाते हैं। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किसान कर्ज माफी योजना को लेकर अशोकनगर में कहा कि कांग्रेस ने 26 लाख फर्जी किसान ऋण माफी के प्रमाण पत्र बंटवाए, कुछ मेरे हाथों से भी बंटवा दिए। सिंधिया के बयान पर पीसीसी चीफ kamalnath ने भी कहा कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जो कुछ भी कहे आम जनता गवाह है कि क्या सौदा हुआ है, किस प्रकार के फायदे उन्होंने इस वक्त हमारी सरकार से लिए हैं, सब जनता जानती है। मुझे इन चीज़ों का जवाब देने की कोई आवश्यकता नहीं है। आगे ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि मुंगावली में जो बृजेश सिंह जी यादव है उनका जनता भरपूर समर्थन करे। इस दौरान सिंधिया ने कहा कि भाजपा के लोग आपके लिए संकल्पित हैं। नाम लिए बिना kamalnath digvijaysingh को छोटा भाई बड़ा भाई कहा। उन्होंने खुद के किए कर्मों को कामों को मंच से गिनाया। kamalnath को लेकर कहा कि जब हम उनके पास जाते थे तो वो कहते थे कि समय नहीं है, चलो चलो। इसलिए प्रदेश की जनता, कार्यकर्ता, विधायक, मंत्री और सिंधिया ने उन्हें भी कह दिया आगे चलो। इसीलिए मैंने कांग्रेस छोड़कर बीजेपी ज्वाइन की, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि किसानों को दिया गया वचन उनके साथ धोखा साबित हो। बीजेपी में जाने को लेकर उन्होंने मंच से जनता से पूछा कि मैंने सही किया या नहीं। भाजपा की सरकार ने ग्यारह लाख पचास हजार किसानों का ब्याज माफ किया। भाजपा की सरकार ने ग्यारह लाख पचास हजार किसानों का ब्याज माफ किया है। केंद्र और राज्य सरकार की योजनाएं गिनाई। इस दौरान सिंधिया ने कहा कि कांग्रेस की सरकार होती तो हमारी ब्याज माफी योजना का लाभ नहीं मिलता, उल्टा कांग्रेस किसानों से पैसा ले लेती। कांग्रेस ने 26 लाख फर्जी किसान ऋण माफी के प्रमाण पत्र बंटवाए, कुछ मेरे हाथों से भी बंटवा दिए। फिल्मी अंदाज में कहा कि झूठ बोले कौवा काटे, काले कौवे से डरियो। उन्होंने कहा कि मैं कांग्रेस के लिए काला कौवा हूं और इस समय कांग्रेस पार्टी के लगातार निशाने पर हूं, क्योंकि मैंने बीजेपी का साथ दिया, एक अच्छी और समर्पित पार्टी का साथ दिया जो किसानों के हित के लिए काम कर रही है। कांग्रेस जैसी फर्जी पार्टी का साथ मैंने नहीं दिया। उम्मीद है किसान भाइयों जो बातें ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कही आपको पसंद आएगी, शेयर जरूर करें।